नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी में मेरा नाम है प्रदीप हर बार की तरह आप सब भी देख रहे हैं टेक्नलोजब और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अंडर प्रोसस के बारे में अगर आप एक पीएफ एकाउंट काई होगा आप पुरा पुरा पास निकालने के लिए अपला करते है तो कलेम हम् हम गkennt कर देते हैं पोटल पर उसके बाद जो है साम को या फिर दूसरे दिन पहुंत हों पहुंच जाती है उसके बाद जो होता है अंगर uhud perché च पो लगाता धाले ऍंगर आ वह जाता है वह ल गुस्सा आ जाता है वो कहते हैं कि यार क्या ये सिस्टम है कितने दिन हो गए मेरे को एडवांस में प्रेसा निकालने के लिए अपलाई करे हुए या फिर फुलें फाइन सेटलमेंट के लिए अभी तक जब भी मैं स्टेटस देखता हूं अंडर प्रोसस ही आता है यार इसक आप मैंन मुद्दे पर आते हैं तो दोस्तों अगर आपने भी एडवांस में पीअप का पैसा या फिर पूरा पीअप का पैसा निकालने के लिए फोरम 1910C अपलाई किया है और कई दिनों से जो है अंडर प्रोसस आ रहा है तो इसका क्या मतलब है कब तक आपका जो है क्ल निकालने के लिए एडवांस में फोरम 31 या फिर पूरा पीअप का पैसा निकालने के लिए 1910C अपलाई करते हैं तो जब हम सब्मिट करते हैं तो यहां पर आता है सब्मिटेड एड़ पोर्टल उसके बाद जैसे ही एपफों के पास पहुंच आती है एपफों के उस पहुंच आता है और वन वीक के बाद अगर फिर भी स्टेटस अंडर प्रोसेस ही आता है फिर आपको क्या करना है इससे पहले मैं आपको बता देता हूं देखे एपफों ने अभी यह जो कुरोना की महमारी चल रही है इस पर जो है एपफों का स्टाप कम काम कर रहा है और प्रियोर्टी देते हैं उन क्लेम को जोनों ने अपलाई किया है एडवांस में प्रियोर्टी निकालने के लिए आउटब्रेक को पेंडमिक पारा के तहत अब यहाँ पर देखे अब अंडर प्रोसेस का मतलब क्या है अंडर प्रोसेस का मतलब यह है कि आपकी जो रिक्व्ष्ट ए एपफों के पास पहुंँच गई है और वो जो है वरिफाई कर रहे हैं उनके पास रिक्वेस्ट पड़ी हुई है वो चैक करेंगे उसके बाद जब सब कुछ verify हो जाएगा उसके बाद या तो आपका claim settle हो जाएगा या फिर उनकी तरब से कुछ गलती पाई जाती है तो वो reject कर देंगे ठीक है अब यहाँ पर अगर आपने advance में पेप का पैसा निकालने के लिए अपलाई किया है फोरम 31 तो आपको क्या करना है वन वीक आ से फोरम 19 तेंसी अपलाई कर दिया है तो फिर आपको कम से कम 25-25 दिन आपको wait करना है और 20-25 दिन जब complete हो जाते है उसके बाद भी still under process ही होता है फिर आप क्या कर सकते हो आप मैं इसमें कुछ भी help नहीं कर सकता कोई भी इसमें कुछ help नहीं कर सकता क्योंकि पैसा जो रहता में या फिर पूरा पीअप का पैसा निकालने के लिए फोरम 19 तेंसी अफिर 31 अपलाई किया है और आज जो है 25 दिन हो गया है still under process आ रहा है उसके बाद 3-4 दिन में EPF की तरफ से आपको reply 101% मिलेगा और आपको बता दिया जाएगा कि हां हम काम कर रहे है या फिर आपका जो आपको wait करना पड़ेगा तो 20 दिन आप wait कर लिजिए उसके बाद गिर्वेंस रजिस्टर कीजिए अगर गिर्वेंस रजिस्टर नहीं करना चाते तो आप EPF में mail भी कर सकते हो EPF और पिश में अगर आपके आसपास है तो आप विजिट भी कर सकते हो तो मैं तो आपको यह पारा के तैट आपने apply किया है तो 15-20 दिन वेट करो और फोरम 19-10 अप्लाई किया है तो 25 दिन आप 20-25 दिन वेट करो उसके बाद ही आप गिर्वेंस रेजिस्टर कीजिए जिससे कि आप उनको बता सको कि इतने दिन हो गये हैं आप क्या कर रहे हो मेरा क्लेम सेटल कर दो अ आपका जो PF account है, EPFO के कौन से PF office में है और उनके पास कितने claim pending है अब मान लीजिए यह गुडगाओं का PF office है और यह है दिल्ली का तो आपका PF account गुडगाओं के office में है यहाँ पर 10 ही claim है और इनके पास 100 claim है तो यहाँ पर आपके request जाएगी तो आपका तुरंत 2-3 दिन में claim settle हो जाएगा और इनके पास 100 claim पहले से pending है आपने request submit करें उससे पहले तो यहाँ पर आपको 20-25 दिन लग जाएगे यह क्योंकि आपसे पहले जितने भी claim apply किया है लोगों ने उनको प्रियोटी देंगे क्यों वह उन्होंने पहले apply किया है तो उनका पहले काम होगा उसके ब EPFO का कई बर क्या होता है कि जो officer रहता है वो दो तीन दिन छुटी पे रहता है या फिर उनका कुछ technical problem आ जाती है ऐसे भी कुछ होता है इस वुझे से थोड़ा सा delay भी हो जाता है अब यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देता हूँ देखे EPFO ने काभी सारे जो है तरीक होने WhatsApp help line number जारी कर रखा है तीसरा EPFO को जो Twitter account वापे tweet कर सकते हो या फिनको mail भी कर सकते हो चोथा EPFO का टोल-free number है उस पर भी आप बात ही कर सकते हो पांचवा आप लगातर बात करोगे तो हो जाएगी स्टाटिंग में जो है पांच साथ मर बीजी दिखाएगा बट आप जो है जल्दी सेटल नहीं करा सकता यह एक EPFO का process है उनके जो भी अधिकारी रहते हैं वो चेक करते हैं आपके जो request है क्योंकि सरकार से अगर पैसे लेने रहते हैं तो सरकार पूरी अच्छी तरह से verify करती है और कुछ भी गलती अगर दिख जाती है तो उसको reject कर देती है त इस तरह से उनका काम बटावा भी रहता है ठीक है और इसके साथ-साथ क्या होता है कई पीएफ office में ज्यादा claim रहते हैं तो आपका claim पीछे रहते हैं इस वज़े से delay हो जाते हैं काफी सारे पीएफ office में जो है अच्छे employee रहते हैं फटा-फट निप्टा देते हैं सब कु आपकी वीडियो में इदने था आशा करता हूं यह जानकरी आपको पसंद आयोगी अगर आपके मंद में भी कुछ इस तरह का सवाल था confusion था under process से related तो आपको answer मिल गया होगा और क्या आप कर सकते हो और मैंने जो complete जानकरी इस वीडियो में दे दी इसके बावजूद भी अ